साहवगन जिले के कुलभंगा पहाड गाउं में 65 घर हैं जिसमें सभी गाउं की तरह बिजली तो आई थी लेकिन 2-3 दिनों के वीतर बापस भी चली गई वर्ष 2013 में बड़ा तुफान आने के कारण रास्ते के खंबे गिर कर तूट गये जिसके कारण बिजली चली गई और आज तक बापस नहीं आई इसके सूचना मौकिक तोर पर दी गई थी लेकिन कोई कारवाई नहीं की गई जबकि राजिव गांधी विद्धित योजना के तहट ये नियम है कि सभी ग्रामीन छेत्रों में बिजली होनी चाहिए लेकिन कुलभंगा पहारगाओं में बिजली सिरीप अपनी जहलक दिखा कर ही चली गई finish when में बिजली तो बारा या देरा में ऑरा लास्ट तेरा में बारा ये निवर है तो डो यह तीम जाया था उसके बातो नहीं आया है उसके बाद तो तुफान होने के बाद बीच में खंबा टूटने के बाद जो है सब बंध हो गया है कहां खंबा किस तरफ गिरा वह जो कमारी के ऊपर जो है जरा सब जो मोड है मोड तरफ भी गिरा हुआ है वहां भी टूटा हुआ है और जो सारपूर के इधर भी बास जहां पर लगा हुआ, वहां पर भी तूटा हुआ, यह साथ याठ को जो भी है वो तूट चुका है, इसलिए नहीं आ रहा हुआ है, कोई आया था है जांच करने के लिए? यहां तो जांच पत्तर करने वाला तो अभी तक तो नहीं आया था, लेकिन कैसे बताएंगे हम लोग को जा करने नहीं है, इसलिए इस बज़े से कहा जाएंगे बोलकी, मुने हम लोग नहीं जाते हैं, अचा, और कोई परसानी है बिजली नहीं आता असके लिए? बिजली नहीं आने के कारण से बहुत तकलिब होती है यहां रात में, विजरा साथ, रात में जो है, खाना पकाने में में भी दिक्कत हो जाता है और जो है हम लोग को जो है इधर उदर चलने फिरने में भी दिक्कत है मने घरे में अंदर में जब हम लोग लकडी जलाते हैं उसके बद लकडी जलाने के रोसनी से ही हम लोग गुमते फिरते हैं मने घर में भी बनाने में दिक्कत हो जाता है किया म मैंने ये बीडियो इसलिए बनाया है क्योंकि ये गाउ मेरा अपना गाउ है। रात्री के समय बिजली ना होने के कारण मुझे भी काफी परशानी के सामना करना पड़ता है। इसलिए मैं और मेरे समुदाय के लोग ये चाहते हैं कि हमारे गाउ में भी बिजली बापस आए। इसलिए आप सभी बीडियो देखने वालों से मेरा अनुरोध है कि साहवगन जिले के उपाय। स्री उमेश कुमार सिंग को मुबाइल नंबर 94-315-2021 पे फोन करके दवाब बनाए। ताकि हमारे गाउ में भी बिजली बापस आए ने पाय। मैं शिखा कुमारी पहाड जिला साहवगन जहार खंट से इंडिया अनहट के लिए।